Hello, good morning and welcome to my channel Knowledge Kettle. हम लोगों की चल रही थी सीरीज किसकी? CLOCK की। CLOCK की सीरीज चल रही थी, हमने देखा था एंगल किस तरीके से निकालते हैं, कैसे फाइंड करते हैं टाइम। आज हम बात करने वाले हैं एक छोटे से कंसेप्ट की और उसका नाम है water image and mirror image. किसकी? CLOCK की। आज हम CLOCK के वाटर इमेज और मिरर इमेज के बारे में पढ़ेंगे। कई बार स्टूडेंट्स की क्वेरी आती है कि मैम जब CLOCK इतने बजा रही होती है और मिरर इमेज पूछी जाती है या हमसे, अ, वाटर इमेज पूछी जाती है तो क्वेश्चन के आंसर हमारे सही नहीं होते या हमारे गलत हो जाते हैं। तो ऐसा बताइए कुछ कि जिससे हमारे क्वेश्चंस गलत ना हो। तो आज मैं आपको सुपर सिंपल ट्रिप बत-, ट्रिक बताने वाली हूं। तो देखो कैसे, मान लीजिए आपकी घड़ी है, पहले तो हम समझेंगे कॉन्सेप्ट, ठीक है। घड़ी है, ठीक है, इसमें टाइम बजा देते हैं, ये है 12, ये है 6, 3, 9, 10, 11, यहाँ 1, 2, 4, 5, 7 और 8, ये टाइम है, ठीक है। अब एग्जामिनर कुछ भी बोल दे, कोई भी टाइम बोल दे, मिरर कहाँ लगा होता है बेटा? मिरर लगा होता है यहाँ, है ना। अगर मिरर की बात कर रहा है, वो कह रहा है आपके लेफ्ट साइड में मिरर लगा है, या वो बोल दे आपके राइट साइड में मिरर लगा है, तो भी ये बात एप्लीकेबल होगी और आपको इसकी इमेज बतानी है। तो आपको ये तो पता होगा कि मिरर इमेज में लेफ्ट का राइट हो जाता है और राइट का क्या हो जाता है, लेफ्ट हो जाता है। सबको पता है ये बात, है ना। अगर आप इस समय, अगर मान लीजिए मेरे सामने मिरर रखा हो, इसकी सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है सेल्फी। जब हम अपनी सेल्फी लेते हैं तो जो हमारा राइट है वो हमारा लेफ्ट बन जाता है और जो हमारा लेफ्ट है वो हमारा राइट बन जाता है। बनता है कि नहीं? अगर नहीं पता तो लेके देखिए, ठीक है, पता चल जाएगा कि लेफ्ट राइट टर्न हो जाता है और राइट लेफ्ट में टर्न हो जाता है। तो देखो मिरर इमेज बतानी है, तो मिरर इमेज में सबसे पहली चीज कैसे करते हैं, तो एक चीज याद रखना, लेफ्ट का राइट होता है, राइट का लेफ्ट होता है, यानी कि चेंज सिर्फ और सिर्फ इस वाले पैटर्न में आता है। यानी कि आपका 11 में जो सुई होगी वो 1 में आपको नजर आएगी, जो आपकी 10 में सुई होगी वो 2 में नजर आएगी, जो 9 में सुई होगी वो 3 में नजर आएगी, और जो सुई आपकी 7 में होगी वो किसमें नजर आएगी, वो आपकी नजर आएगी 5 में, है ना। क्या बोल रही हूं ये मैं, जरा देखना। मैं कह रही हूं 11 की जो सुई होगी वो 1 में नजर आएगी, वो 1 बजा रही होगी। जो 10 में सुई होगी वो आपकी 2 में नजर आएगी, जो आपकी 9 में सुई होगी वो 3 में नजर आएगी, जो 8 में होगी वो 4 में नजर आएगी, जो 7 में होगी वो 5 में नजर आएगी। और रही बात 12 और 6 की, तो बेटा 12 और 6 हमेशा अपनी ही जगह पर मौजूद होंगे, क्योंकि आप इनको नहीं चेंज कर सकते। अगर 12 यहां है तो मिरर इमेज में भी वो बीचों बीच यहीं आएगा, अगर 6 यहां है तो मिरर इमेज में भी वो यहीं आएगा। समझ रहे हो मेरी बात को? अब होता क्या है, किस तरीके से मैम इस चीज का यूज हम कर सकते हैं मिरर इमेज और वाटर इमेज फाइंड करने के लिए। तो चलिए एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर मैं आपको बताती हूं कैसे हम किसी भी टाइम का एक्चुअल टाइम पता कर सकते हैं। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया। अच्छा, स्क्रीनशॉट ले लिया तो मान लीजिए मुझे किसी ने पूछा कि 6:25 का टाइम बताया जाए, यानी सॉरी घड़ी में अगर 6:25 का टाइम हो रहा हो और आपको इसका क्या बताना हो, आपको इसकी मिरर इमेज बतानी हो। ध्यान रहे मैं मिरर इमेज की बात कर रही हूं, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि मिरर इमेज पूछी गई है या वाटर इमेज। अभी हम सिर्फ मिरर इमेज की बात कर रहे हैं, ठीक है, हम सिर्फ मिरर इमेज की बात कर रहे हैं, ठीक है। मिरर इमेज ऑफ घड़ी या घड़ी का मिरर इमेज यानी CLOCK की मिरर इमेज की हम बात कर रहे हैं। मिरर इमेज को बोलते हैं दर्पण प्रतिबिंब बोलते हैं शायद हिंदी में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं 6:25 का टाइम। अब आप खुद सोचो बेटा, 6:25 के टाइम पर घड़ी कैसे होगी, ठीक है। 6:25 के, वैसे आपको ये बनाने की जरूरत नहीं है, पर मैं आपको बता रही हूं कि कैसे आपको सोचना है। ये 12 है, ये 6 है, ये 3 है, ये 9 है, 10, 11, 1, 2, 4, 5, 7 और 8, ठीक है। मैंने बोला कितना, मैंने बोला 6:25, 6:25 पर, तो बेटा 6:25 ऐसे होंगे ना, घंटे की सुई यहां कहीं होगी और ये जो मिनट की सुई है वो 5 पर होगी, होगी कि नहीं होगी? घंटे की सुई को थोड़ा छोटा कर देते हैं so that you can differentiate between both of the both hands. तो ये है 6:25 का टाइम, यही होता है ना 6:25 का टाइम, ये 10, ये 20, ये 5, 25, ठीक। अब अगर इसकी मिरर इमेज पूछी है किसी ने आपसे, तो आप खुद सोचो घंटे की सुई किसके बीच में बेटा, 6 और 7 के बीच में है ना, और 6 का क्या होता है प्रतिबिंब, 6 ही होता है, 7 का प्रतिबिंब क्या होता है, 5 होता है। यानी कि अब ये घड़ी 6 और 5 के, ये जो सुई है जो 6 और 7 के बीच में नजर आ रही है वो किसके बीच में नजर आएगी, 5 और 6 के। तो 5 और 6 के बीच में नजर आएगी, बिल्कुल 5 और 6 के। और जो सुई 5 में है, 5 वाली सुई कहां नजर आएगी, 7 में। तो अब आप बताइए कि क्या होगा, तो यानी घड़ी जो है वो कुछ इस तरीके से टर्न होगी, ये 12, ये कुछ भी टाइम हो, ठीक है, इसको हम ऐसा मान लेते हैं, नंबर्स नहीं वो होते, इसमें डॉट दिए जाते हैं, अगर नंबर दिए जाएंगे तो अगर ये 7 है तो उधर जाके फिर वो 7 उधर हो जाएगा, तो नंबर आपको वो नहीं करने, ठीक है। अब ये घड़ी मान लीजिए, ठीक है, यहाँ पर 6 और 7 के बीच में, अब यहाँ कि, किसके बीच में आएगी, 5 और 6 के बीच में, यहाँ कहीं आ जाएगी, ये 6 है, 5 और 6 के बीच में, 12 और 6 ऐसे ही रहेगा। और जो दूसरी सुई है, ये घंटे की सुई है बेटा, छोटी कर देते हैं, और जो मिनट की सुई है जो 5 में है वो कहाँ टर्न कर जाएगी, वो 7 में टर्न कर जाएगी, ठीक है। कब होता है ये टाइम, यानी पांच बजकर कुछ मिनट हो रहे हैं, 6 तो नहीं बजे, पांच बजकर कितने, पांच बजकर पैंतीस मिनट का टाइम हो रहा है, यानी कि 5:35, not A M not P M, A M P M mention नहीं करना यहां पर, ठीक है। निडल्स को नहीं पता ए एम पी एम कब होता है, निडल्स अपने हिसाब से चल रही हैं बस, ठीक है। तो उसने क्या बोला, पांच बजकर कितना मिनट हो रहा है, पांच बजकर पैंतीस मिनट का समय हो रहा है, पांच बजकर पैंतीस मिनट का समय हो रहा है, इसका कहने का मतलब ये है। अब इसे और एक अच्छी तरीके से बता दूं मैं, एक और तरीका है इसे जानने का, वो क्या है जरा देखना। ग्यारह साठ, ग्यारह साठ से उस नंबर को, उस टाइम को माइनस कर दो, आपका टाइम आ जाएगा, आपका मिरर इमेज आ जाएगा। ग्यारह साठ का मतलब क्या है, ये बारह घंटे ही तो है, यानी एक चक्कर में घड़ी कितने मारती है, बारह, बारह घंटों को तो कवर करती है, यहां से चलेगी यहां तक आएगी, बारह घंटे कवर कर रही है। तो ग्यारह साठ, ग्यारह घंटे और साठ मिनट यानी बारह, बारह लिखते नहीं है, लिखते ऐसे ही है, ग्यारह साठ। अब मैंने क्या किया, मुझे पता करना था छह पच्चीस हो रहे थे, छह पच्चीस हो रहे थे, मुझे पता करना था कि मिरर इमेज क्या आएगी। तो क्या किया मैंने, I have to subtract this, तो मैंने सब्ट्रैक्ट किया, दस में से पांच गए, पांच में दो गया तीन, उसके बाद आपका यहां पर हो गया दस, दस में से छह गया, सॉरी हाँ यहां पर कितना हो गया आपका ग्यारह ही रहा, ग्यारह में से छह गया कितना आएगा पांच, तो क्या पांच पैंतीस टाइम नहीं आ गया? बिल्कुल आ गया, पांच पैंतीस टाइम आ गया, है ना। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, अगर ये समझ में आ गया तो इसका ले लो फटाफट से स्क्रीनशॉट और बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है सात बजकर दस मिनट, सात बजकर दस मिनट का टाइम दिया एग्जामिनर ने और कहा है आप इसकी मिरर इमेज फाइंड करें। आप दोनों तरीके से फाइंड कर सकते हैं, आप ग्यारह साठ में से माइनस कर दो, कितना सात दस माइनस कर दो, करोगे माइनस क्या आएगा, ये आएगा जीरो, ये आएगा फाइव, इलेवन में से सेवन गया कितना बचेगा फोर, तो ये आ जाएगा चार बजकर पचास मिनट होने चाहिए क्या? बिल्कुल देख लो, सात दस है, सात दस में ये सुई जो होगी ये यहाँ कहीं होगी, सात के थोड़ा सा आगे, यानी सात और आठ के थोड़ा सा इधर बोल सकते हो आप, ठीक है। ये पता होना चाहिए कि इधर है कि इधर है। और दस, दस मिनट का मतलब ये कहाँ होगी, ये दो पे होगी मिनट की सुई, दो का मतलब कहाँ, दस पे, यानी कि ये मिनट की सुई और कहीं नहीं है, दस पे है, दस पे है, यानी जो भी टाइम हो रहा होगा पचास मिनट हो रहे होंगे। अरे यहाँ दस में जब सुई पहुंचती है मिनट की तो यानी दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, पचास मिनट हो रहे होंगे। टाइम क्या होगा, सात और आठ के बीच में है ना सुई, सात किसके लिए, पांच के लिए, और आठ किसके लिए, चार के लिए, तो पांच और चार के बीच में है, और पांच और चार के बीच में है तो पांच बजकर पचास मिनट तो हो नहीं सकते क्योंकि पांच और चार के बीच में है कहीं सुई, ठीक है, वहां पर तो चार बजकर, चार बजकर कितने मिनट हो रहे होंगे, पचास मिनट हो रहे होंगे, ठीक है, समझ में आई बात, ठीक है। तो मिरर इमेज तो आसान है, कुछ भी नंबर ले लो, कुछ भी, कुछ भी टाइम ले लो, आप फटाफट से निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है, कोई भी टाइम ले लो। अब कुछ बच्चों की क्वेरी है कि मैम अच्छा अगर मान लीजिए हमें एग्जामिनर टाइम बोल दे बारह बजकर पचपन मिनट का निकालना है, अगर मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल एग्जामिनर ये बोल दे, तो मैम बारह बजकर पचपन मिनट को अगर हम इस मेथड से करना चाहें तो ग्यारह साठ से हम उसको माइनस कैसे करेंगे, हम उसे ग्यारह साठ से माइनस कैसे करेंगे? तो देखो बेटा बारह घंटे बीता, बीत कर ये आगे का टाइम हो गया, यानी कि घड़ी इतनी तो चली, अब आपको आगे का टाइम भी लेना पड़ेगा, यानी एक दिन में कितने होते हैं चौबीस घंटे, और चौबीस घंटे को हम क्या लिखेंगे तेईस साठ। जैसे हमने बारह घंटे को ग्यारह साठ लिखा था, वैसे ही हम चौबीस घंटे को तेईस घंटे साठ मिनट लिख सकते हैं, चौबीस घंटे को, ठीक है। अब आप इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, बारह पचपन आपको देखना है, सब्ट्रैक्ट कर दो, ये हो जाएगा पांच, ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा आपका कितना एक, और ये हो जाएगा एक, यानी ग्यारह बज के पांच मिनट, ग्यारह बज के पांच मिनट आपका टाइम हो रहा होगा। मैंने कहा ठीक है, इससे भी प्रूफ करो इसे, तो ठीक है मैं प्रूफ कर रही हूं, कोई दिक्कत ही नहीं है मुझे। बारह पचपन, बारह पचपन का टाइम, बारह पचपन के टाइम पे आपकी मिनट की सुई कहाँ होगी? बारह पचपन के टाइम पे मिनट की सुई की बात करें तो बारह पचपन के टाइम पे सुई होगी ग्यारह पे, यानी कि ये सुई जब मिरर इमेज दिखाएगी तो ग्यारह का उल्टा क्या होता है? एक, यानी कि ये एक पे होगी, यानी कितने मिनट? पांच मिनट। जो भी टाइम आएगा पांच मिनट करके आएगा, बिल्कुल। और बारह, बारह का मतलब क्या है? बारह बज के पचपन मिनट हो रहे हैं, तो बारह बज के पचपन मिनट बारह और एक के बीच में, और एक क्या है? एक तो ग्यारह को ही बोलते हैं, बारह को तो बारह बोलते हैं, एक को ग्यारह बोलते हैं, तो यानी इन दोनों के बीच में सुई होगी। तो बारह और ग्यारह के बीच में सुई होगी और पांच मिनट हो रहे होंगे, तो बारह बज के पांच मिनट तो नहीं होंगे, कितने होंगे? ग्यारह बज के पांच मिनट, ग्यारह बज के पांच मिनट होंगे, तो ग्यारह बज के पांच मिनट। आप दोनों में से कोई भी मेथड यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मुझे लगता है ये ज्यादा बेटर है जब बच्चा यहाँ अटक जाता है कई बार, ठीक है। कई बार कैरी लेना होता है तो कैरी आप ऐसे नहीं कि डायरेक्ट यहाँ से ले लिया, जब आप यहाँ से कैरी लेंगे बेटा तो आप साठ मिनट कैरी लोगे। आप एक नंबर अगर यहाँ से कैरी ले रहे हो तो एक घंटे में से ले रहे हो, और अगर ये एक मिनट यहाँ आप एक नंबर यहाँ से कैरी ले रहे हो यहाँ पर तो ये बाईस हो जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ से एक वो ले रहे हो, कुछ बच्चे कहेंगे हाँ होगा तो तीन में से एक गया तो बाईस ही तो होगा, कई बार बच्चे गलती कर जाते हैं ऐसे में, ठीक है। तो यहाँ पर बाईस हो जाएगा, क्यों होगा? क्योंकि बाईस घंटे बच गए और साठ मिनट तो आप वहां ले गए हो, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन भी बन जाता है, तो कई बार बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसलिए मैं कह रही हूँ ये वाला मेथड सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट बेस्ट बेस्ट, ठीक है। चलिए बात करते हैं वाटर इमेज की। वाटर इमेज की बात कर लेते हैं भाई। मिरर इमेज में क्या होता है पता चल गया, वाटर इमेज में क्या होता है ये भी देखते हैं। तो चलिए ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट और बढ़ते हैं वाटर इमेज की तरफ। चलिए बात करते हैं वाटर इमेज की। वाटर इमेज ऑफ यानी जल प्रतिबिंब ऑफ CLOCK, घड़ी का जल प्रतिबिंब की बात कर रहे हैं। पहले तो घड़ी बना लो, ये लो बना दी घड़ी, ये बारह, अच्छी घड़ी नहीं बनी, लो ये लो थोड़ी अच्छी से बना देते हैं। ये छः, ये तीन, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह, एक, दो, चार, पाँच, सात और आठ, ठीक है, ठीक है। अब उसने क्या बोला, वो कोई भी टाइम आपको दे दे आप निकाल सकते हो, लेकिन एक चीज समझनी जरूरी है बेटा। जब हम मिरर की बात कर रहे थे, मिरर की, मिरर लगा हुआ था तो लेफ्ट का राइट होता है, लेकिन जब हम बात करते हैं किसकी बेटा, जल प्रतिबिंब की, तो जल प्रतिबिंब में ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर होता है, यानी ये फर्क है। मिरर में लेफ्ट टू राइट और वाटर में टॉप टू बॉटम होता है, ठीक है, यानी ऊपर का नीचे हो जाता है, नीचे का ऊपर हो जाता है। कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है कि ये दो एक में चार में कन्वर्ट हो जाएगा, ये एक पांच में कन्वर्ट हो जाएगा, बारह छह में कन्वर्ट हो जाएगा, ग्यारह सात में कन्वर्ट हो जाएगा और दस आपका आठ में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कौन रहेंगे सेम? सेम रहेंगे मैम ये, ये रहेंगे सेम, यानी कि नौ और तीन सेम रहेंगे। जैसे पीछे क्या हो रहा था, पीछे वाले क्वेश्चन में मिरर इमेज थी तो बारह और छह सेम रहते थे, इधर इधर का पार्ट चेंज हो जाता था। यहां पर ये वाला पार्ट सेम रहेगा, ऊपर नीचे का पार्ट चेंज हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? तो ये इसका स्थान ले लेगा, ये इसका, ये इसका, ये इसका। अब बहुत ही आसान है बताना, करना वही है जो हम किसमें कर रहे थे, मिरर इमेज में। तो पहला क्वेश्चन देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। पहला क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन आपको दिया है एग्जामिनर ने दस बजकर सात मिनट। देखो या सात बजकर दस मिनट, दस बजकर सात मिनट, सात बजकर दस मिनट, कुछ भी ले लो। छोटे से क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सात बजकर दस मिनट, खुद सोचो सात बजकर दस मिनट में सुई कहाँ होगी? सात पर, मतलब अगर मैं घंटे की सुई देखूं इन दोनों के बीच में कहीं होगी। और आठ और सात का अपोजिट क्या है? दस और ग्यारह, यानी कि दस और ग्यारह के बीच में होगी। और दस और ग्यारह के बीच में होगी तो दस बजकर कुछ मिनट हो रहे होंगे, बिल्कुल। और मिनट की सुई है दस में, दस मिनट बज चुके हैं, दस मिनट यानी दो पे, और दो का मतलब क्या है? चार पे। और अगर दो का मतलब चार है तो दस और बीस, बारह से लेके दस मिनट दो तक और फिर यहां तक बीस मिनट, तो यानी टाइम क्या हो रहा है? दस बजकर बीस मिनट हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ठीक है, हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, दस बजकर बीस मिनट। ठीक है, कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि मैम इसके लिए भी एक ट्रिक होती है, जैसे भी आपने 1160 में से माइनस किया मिरर इमेज में टाइम को, तो हम 1830 में से माइनस कर देते हैं। तो कर, चलो करके देखते हैं अगर ऐसा है तो। सात दस को मैंने माइनस किया, सात दस माइनस किया मैंने, क्या आया? जीरो, यहां पर क्या आया? टू, यहां पर क्या आया आपका? वन, इलेवन ट्वेंटी, इलेवन ट्वेंटी आपका टाइम हो गया। अब यहां पर देखो इलेवन ट्वेंटी टाइम होना चाहिए, सही निकाला मैंने, सात गया ना तो ग्यारह ही तो होगा, इलेवन ट्वेंटी, ये सही निकाला मैंने। ग्यारह तीस में, अट्ठारह तीस में से माइनस करना था किसको, इसको, किसको, सात दस को, तो जीरो से जीरो गया, थ्री में से वन गया टू, एट में से सेवन गया वन, वन, ये क्या आ रहा है? ये तो ग्यारह बीस आ रहा है। क्या ग्यारह बीस होगा टाइम? आप खुद सोचो, सात दस पर सुई है, सात दस यानी यहां इसके बीच में कहीं घंटे की सुई, ठीक है, छोटी बना लेते हैं थोड़ा, और मिनट की सुई दस पर, मिनट की सुई दस पर यानी यहाँ, तो यानी ये सुई जब मिरर इमेज, वाटर इमेज की बात हो रही है तो जो आपकी सात और आठ के बीच में है वो एक्चुअल में दस और ग्यारह के बीच में होगी, और जब सुई दस और ग्यारह के बीच में होती है तो दस बजकर कुछ मिनट बचा बना रही होती है, लेकिन आपका टाइम क्या आ रहा है? आपका आ रहा है ग्यारह बजकर बीस मिनट, तो इसलिए ये क्या है? गलत। मैं क्या कह रही हूँ, इस बात से मैं ये आपको प्रूफ करना चाहती हूँ कि ये जो आप टाइम करते हो ना कि अरे मिरर इमेज में चलता है तो वाटर इमेज में भी यही चलेगा, अट्ठारह तीस में से माइनस कर दो, नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, है ना, ऐसा नहीं करना है। अब यही फॉर्मूला है जो आपके काम आएगा, ये बहुत गड़बड़ करता है यहाँ पर, ठीक है। तो चलो अब बात करते हैं कि इससे ही हमें करना है, हाँ बिल्कुल, चलो इस बात को फिर प्रूफ करते हैं कि क्या मैम ये सही बोल रही हो या ऐसे ही एक ही क्वेश्चन में हुआ ऐसा, ठीक है। तो चलो एक स्क्रीनशॉट ले लो इसका और एक क्वेश्चन लिखो, चार बजकर तीस मिनट, चार बजकर तीस मिनट, इसको भी प्रूफ कर लेते हैं एक बार। चार बजकर तीस मिनट, चार बजकर तीस मिनट पर टाइम होगा कुछ ऐसा, जो घंटे की सुई होगी, जो घंटे की सुई होगी वो होगी चार और पांच के बीच में, होगी कि नहीं होगी, और जो बेटा मिनट की सुई होगी वो होगी ठीक छह पर, क्योंकि साढ़े चार बज रहे हैं साफ साफ। अब अगर मैं आपको वाटर इमेज की बात करूं तो छह का मतलब क्या होता है? बारह, छह जो होता है वो बारह में कन्वर्ट हो जाता है, तो यानी बारह में होगी मिनट की सुई, यानी एग्जैक्ट टाइम बचना चाहिए। और चार और पांच की बात करूं तो चार और पांच के बीच का टाइम हो रहा है, अगर आप देखो यहां पर तो चार और पांच के बीच का टाइम, और चार और पांच क्या है, ये है एक और दो, एक और दो ही तो है। तो एक और दो की अगर मैं बात करूं तो इसके बीच में होनी चाहिए आपकी घंटे की सुई, होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, और ये होनी चाहिए यहाँ पर, यानी कि आपका टाइम जो छह, जो आपका टाइम हो रहा है यहाँ पर छह जो है ये यहाँ होने चाहिए। तो इसके हिसाब से अगर मैं देखूं तो ये तो एक बजना चाहिए, क्योंकि बारह का मतलब होता है वो टाइम एग्जैक्ट हो गया, तो ये तो एक बजना चाहिए। बजना चाहिए कि नहीं बजना चाहिए? बिल्कुल बजना चाहिए, हमारे हिसाब से तो एक आना चाहिए इसके हिसाब से देखें। लेकिन क्या सच में सुइयां ऐसी हो सकती है? खुद सोचो, क्या सच में सुइयां ऐसी हो सकती है कि इनके ठीक बीचों बीच हो और मिनट की सुई यहाँ पहुंची हो? भाई जब मिनट की सुई यहाँ होती है इसका मतलब जो घंटे की सुई है वो किसी एक एग्जैक्ट नंबर पर रुकी होगी, तभी तो उतना ठीक उतना टाइम हो रहा होगा। तो मैंने कहा ये क्या लोचा है भाई, मैंने कहा आप देखते हैं इसी चीज को तो प्रूव कर रहे हैं। हमारा क्या है आठ तीस, अट्ठारह तीस, इसमें से हम क्या माइनस करेंगे, जो हमें टाइम निकालना था चार तीस, हमने किया तो ये आ गया जीरो, अट्ठारह, इसमें से गया चार, इसमें से गया क्या वन, तो ये कितना आया, ये तो दो बज गया। चौदह का मतलब होता है दो बजने वाला। अब बच्चे फिर परेशान, अरे भैया ये एक और दो के क्या है बीच में है, और एक और दो के बीच में दो कैसे बज गया भाई, कैसे बज गया, कैसे आ सकती है सुई की वो, ठीक है। इसलिए ध्यान रखना बेटा, हम इसको प्रेफरेंस देते हैं, इसको नहीं देते, ठीक है। दो तो बज ही नहीं सकता, ठीक है, और ऐसा कभी हो भी नहीं सकता कि मिनट की सुई इनके बीच में हो और जो सॉरी घंटे की सुई बीच में हो किसी नम, दो नंबर के और मिनट की सुई सीधा बारह में हो, हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। लेकिन हम नियरेस्ट नंबर लेंगे और नियरेस्ट नंबर क्या होगा, एक, एक बज, एक बज रहा होगा उस समय, उस हिसाब से, ठीक है। दो नहीं लेंगे, कई किताबों में दो लिखा रहता है, आप दो नहीं लेंगे, ठीक है। हाँ अगर ऑप्शन में एक नहीं है और दो दिया हुआ है और बिल्कुल बीच का टाइम हो रखा है तो आप क्या लोगे, तो आप दो ले लेना, ठीक है। मान लो चार और पांच के बीच का टाइम है और चार ऑप्शन में ही नहीं है कि चार बज रहे होंगे और मिनट की सुई बारह की तरफ ही इशारा कर रही है, तो आप क्या लोगे, आप क्या लोगे, आप सिंपल उसको चार नहीं है ऑप्शन में आप पांच ले लोगे, पांच नहीं है तो आप चार लोगे, ठीक है। दोनों ऑप्शन में कभी नहीं हो सकते, इस बात का ध्यान रखना। और दोनों भी ऑप्शन में है तो आप छोटे वाले नंबर को प्रेफर करना बड़े वाले नंबर से। ये चौदह का मतलब दो होता है, बारह का मतलब बारह, बारह के बाद तेरह यानी एक, और फिर चौदह यानी आपका दो। समझ में आई बात? चलो समझ में आ गई। तो एक और नंबर करते हैं, देखते हैं इसे कौन करता है। ये भी ध्यान रखना एक और चीज कि अगर ऑप्शन में एक भी आ गया, दो भी आ गया, तो सिंपल अगर उसमें ऑप्शन सी एन डी है ना तो आप सी एन डी टिक करना। सी एन डी मतलब होता है कैन नॉट बी डिटरमाइंड, आप ज्ञात ही नहीं कर सकते कि ये नंबर है कौन सा, ये एक होगा या दो होगा, आप ज्ञात नहीं कर सकते। सिंपल बात यही है बेटा, क्योंकि घड़ी ऐसा कभी बजा ही नहीं सकती, मतलब कि दो घंटों के बीच में घंटे की सुई लटक रही हो और मिनट की सुई सीधा बारह में पहुंच गई हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। कभी ऐसी घड़ी देखी? ऐसी घड़ी होती नहीं। हाँ, अनटिल अनलेस उसकी नीडल खराब ना हो तो, ठीक है, मुड़ा मोड़ रखी हो आपने जबरदस्ती, ठीक है, ऐसा कभी होता है। तो C N D answer tick करना बिना दिक्कत के। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। चलो एक क्वेश्चन बोला है छह पैंतालीस, छह पैंतालीस का टाइम निकालिए, छह पैंतालीस। अगर छह पैंतालीस की बात करें तो घंटे की जो सुई होगी वो सात और छह के बीच में गई होगी, बिल्कुल होगी। और जो मिनट की सुई होगी बेटा वो पैंतालीस यानी कि ठीक कहां पे होगी, नौ पे होगी कि नहीं होगी। मिनट की सुई यहां होगी, पैंतालीस का टाइम बता रही होगी, और घंटे की सुई छह और चार, छह, छह और सात के बीच में कहीं, ठीक है, होगी कि नहीं होगी। मैंने कहा ठीक है, वाटर इमेज की बात कर रहे हैं तो छह का मतलब बारह और सात का मतलब ग्यारह, यानी ग्यारह और बारह के बीच में है वो सुई, ठीक है। मिनट की बात करें तो नौ तो नौ के बराबर होता है, नौ नौ के सेम रहता है, थ्री थ्री के सेम रहता है, यानी कि ग्यारह और बारह के बीच में और यहाँ नौ पे, तो क्या टाइम हो रहा होगा, ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट। क्या टाइम हो रहा होगा, ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट। नौ का मतलब अगर नौ पे ही है सुई वाटर इमेज में भी, तो ये क्योंकि नौ की वाटर इमेज नहीं बनती, तीन की वाटर इमेज नहीं बनती, ये एक दूसरे के स्टेबल होते हैं, मतलब ये यहीं रहेगा वो यहीं, जैसे मिरर में बारह और छह होते हैं। इसको और स्पष्ट तरीके से समझते हैं, आठ अट्ठारह तीस से माइनस करते हैं अगर हम किसको, छह पैंतालीस को, तो क्या आंसर आता? आपको पता है तीस मिनट में से पैंतालीस मिनट तो घटते नहीं, नहीं घटते। कैरी ले लो एक, एक कैरी यहां से लेंगे तो यहां पर जब आप एक कैरी लोगे बेटा तो ये नब्बे हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? क्यों होगा नब्बे मैम? क्योंकि बेटा आप तीस मिनट में आप यहां से जब एक कैरी ले रहे हो तो आप यहां से एक घंटा उठा रहे हो, और अगर एक आर आपने उठा लिया तो ये सत्रह हो जाएंगे, सत्रह घंटे। एक आर उठा लिया यानी आप यहां क्या ऐड कर रहे हो, साठ मिनट ऐड कर रहे हो, because one hour is equals to sixty minute. मैंने सिक्सटी मिनट ऐड किए तो ये शुड बी कितना हो जाएगा, ये होना चाहिए सिक्सटी, तीस प्लस नब्बे सिक्सटी। अब करो माइनस, ये पैंतालीस हो जाएगा, हो जाएगा। यहां पर कितना आएगा, यहां पर कितना आएगा एक, और यहां पर कितना आएगा एक, क्या आ रहा है ग्यारह पैंतालीस, ठीक है। लेकिन मैं वही बोला, बस यहां पर एक ही जो डाउट होता है बच्चे को वो वो होता है कि जब दो सुइयों के बीच में कहीं टाइम आ रहा हो, ठीक है, और मिनट घंटे की सुई दोनों के बीच में हो, एग्जैक्ट बीच में, और उतना बच के तीस मिनट हो रहा हो, यानी कि जो मिनट की सुई है जो आपकी छह पर हो लेकिन उसकी इमेज क्या नजर आएगी आपको बारह पर, तो ऐसा टाइम कभी पॉसिबल नहीं होता। सीएनडी ऑप्शन में तो बिल्कुल सीएनडी टिक कीजिए, अगर सीएनडी ऑप्शन में नहीं है जो कि होना चाहिए मेरे ख्याल से, तो आप माइनर एंगल छोटा, छो, माइनर एंगल नहीं, छोटा टाइम सेलेक्ट करना, छोटा नहीं है तो बड़ा वाला, यानी उन दो नंबर के बीच में या तो इधर वाला नंबर मान लो या तो इधर वाला नंबर मान लो, ठीक है, डिपेंड करता है ऑप्शन में क्या है, वरना सीएनडी बिंदास लगा के आओ, ठीक है। तो आशा है आज का सेशन समझ में आया होगा, बहुत ही शॉर्ट सेशन था और सिर्फ एंगल पर बेस्ड था, ठीक है। अगले सेशन में जल्दी मिलेंगे और तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल और देखते रहिए मेरे साथ reasoning. मैं कंचन हुई थी आपकी reasoning फैकल्टी, अगले एपिसोड में आपको जरूर मिलूंगी।